हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं फलाहारी थाली। यह थाली 20 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। जब भी आपका व्रत या उपवास हो या कोई मेहमान आए हो और आपको फलाहारी बनाना हो कुछ, तो आप इस थाली को आराम से बना सकती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो कटोरी मूंगफली के दाने ऐड कर देंगे। हमें यहाँ पर मूंगफली के दानों को अच्छे से रोस्ट कर लेना है। चलाते हुए कंटिन्यू हम इन्हें रोस्ट कर लेंगे। अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। चलाते हुए इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। देख रहे हैं हम धीरे धीरे दाने रोस्ट हो गए हैं। हमें यहाँ दाने और aloo ki khichdi तैयार करनी है, तो उसके लिए हमें दानों को अच्छे से रोस्ट करना है। दाने रोस्ट हो चुके हैं, हम इसे इन्हें कढ़ाई में से उतार लेंगे। यह खिचड़ी तुरंत बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। ना साबूदाना भिगोने का झंझट और ना ही घंटों तक का इंतज़ार, तुरंत बनाइए और तुरंत खाइए। तो हमारे दाने यहाँ रोस्ट हो चुके हैं, हम इन्हें ठंडे हो जाने देंगे और फिर इन्हें हमें पीस कर तैयार कर लेना है। पीसने के पहले हम इनके छिलके उतार देंगे, तो दानों को हम ठंडा हो जाने देंगे और इनके छिलके उतार के मिक्सी जार में हम इन्हें निकाल लेंगे और इन्हें दरदरा हमें पीसना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है। दरदरा पीसने के बाद हम इन्हें साइड में रख देंगे। हम इन्हें साइड में रख देंगे। चलते हैं दूसरी रेसिपी की ओर। यहाँ पर मैंने तिल्ली ली है करीबन दो कटोरी। इसे अच्छे से साफ़ कर लिया है। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें तिल्ली को रोस्ट कर लेंगे। तिल्ली की चटकने की आवाज़ तक हमें इसे रोस्ट करना है। ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, इसका कलर ज़्यादा चेंज नहीं करना है, बस इसमें से आवाज़ आने लग जाएगी तब तक हमें इन्हें रोस्ट करना है। अच्छे से चलाते हुए तिल्ली को रोस्ट कर लिया है, एक थाली में निकाल लेंगे। यहाँ पर मैंने दो से ढाई कटोरी गुड़ ऐड किया है। धीमी आंच पे हमें कंटिन्यू गुड़ को चलाते रहना है। गुड़ मेल्ट होने के बाद दो से तीन मिनट तक गुड़ को अच्छे से बॉईल कर लेना है। गुड़ में उकाली ले लेना है, अच्छे से गुड़ मेल्ट हो जाए। इधर हम एक प्लेट में घी लगाकर उसे चक्की जमाने के लिए तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हम गुड़ और तिल्ली की चक्की जमा रहे हैं। गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। इसे दो से तीन मिनट तक कंटिन्यू चलाएंगे ताकि गुड़ अच्छे से रेडी हो जाए। कंटिन्यू हमें इसे चलाना है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लग रही है। हम यहाँ पर हमारा गुड़ रेडी हो गया है। तो यहाँ पर हमने जो तिल्ली सेक कर रखी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तिल्ली को हम इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से चला लेंगे।
हमें यहाँ पर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तिल्ली और गुड़ को हमें अच्छे से मिक्स करना है चलाते हुए। यह काम हम थोड़ा जल्दी करेंगे क्योंकि हमें इसे जमाना है, नहीं तो चक्की कढ़ाई में ही यह टाइट हो जाएगा, चक्की जम नहीं पाएगी। इसलिए हमें इसे थोड़ा जल्दी जल्दी चलाना है। हाँ, यहाँ पर हम इसमें एक चीज़ ज़रूर ऐड करेंगे ताकि हमारी चक्की अच्छी मुलायम बने। तो मैं आपको बता देती हूँ, यहाँ पर हम एक चम्मच घी ऐड कर देंगे ताकि हमारी चक्की जमने के बाद अच्छी सॉफ्ट बनेगी। तो यहाँ पर मैंने एक चम्मच घी ऐड कर लिया है। इसे हम कंटिन्यू चलाएंगे। गैस से नीचे उतार लेंगे और प्लेट में हम इसे डालकर अच्छे से चक्की जमा लेंगे। सारा मिश्रण को हमने प्लेट में डाल दिया है और इसे थोड़ा प्रेस कर दिया है। अच्छे से चक्की जम गई है। दो से तीन मिनट बाद हम इसमें चाकू की सहायता से चीरा लगा देंगे। हमें दो से तीन मिनट बाद ही हमें इसमें चीरा लगा देना है, नहीं तो ये ज़्यादा कड़क हो जाएगी। इसे रखते हैं हम एक तरफ और चलते हैं हम दाने और aloo ki khichdi बनाने। तो हम यहाँ पर दो उबले हुए आलू लेंगे जिन्हें मैंने अच्छे से ठंडा कर लिया है। इन्हें छील लेंगे। कुछ मसाले मैंने यहाँ निकाले, कड़ी पत्ता, हरी मिर्च, जीरा, लाल मिर्च और काली मिर्च। आलू को हमने छील कर छोटे छोटे पीसों में कट कर लिया है। एक कढ़ाई लेंगे, उसमें दो चम्मच घी ऐड करेंगे। हमने यहाँ जीरा, हरी मिर्च और मीठी नीम हमको ऐड कर देना है। अच्छे से चलाएंगे, अच्छे से इन्हें ब्राउन हो जाने देंगे। लाल मिर्च और काली मिर्च को भी यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। कटे हुए आलू के पीसेस ऐड कर देंगे। अच्छे से चला लेंगे। दो मिनट इसे अच्छे से भून लेंगे। फिर हमें इसमें ऐड करना है बारीक पिसा हुआ मूंगफली के दानों का पाउडर। ध्यान रहे यहाँ पे हमें ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, मूंगफली के पाउडर को थोड़ा दरदरा ही रखना है। अच्छे से चलाएंगे। फरियाली नमक इसमें ऐड कर देंगे और हरा धनिया ऐड करके इसे साइड में रख देंगे। अब चलते हैं हम मखाने रेडी करने। तो एक कढ़ाई ली है, उसमें दो चम्मच मैंने घी ऐड किया है। कुछ मखाने लिए, मखानों को हम घी में ऐड कर देंगे। अच्छे से चलाएंगे। चलाते हुए हमें इसे कंटिन्यू चलाते हुए इसे हमें रोस्ट करना है। यहाँ पर अभी हमने घी में मखाने ऐड ही किए हैं। घी अभी हमारा पूरी तरह मखानों ने सोखा नहीं है, तो यहाँ पर हम काली मिर्च और नमक ऐड कर देंगे। ज़्यादा मसाले हम यहाँ पर ऐड नहीं कर रहे हैं, प्लेन मखाने ही बना रहे हैं। तो हम यहाँ पर काली मिर्च और नमक ऐड कर देंगे। कंटिन्यू इसे चलाएंगे। अच्छे से चलाते हुए इसे रोस्ट करना है। इसको चलाने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन अच्छे से यहाँ पर रोस्ट हो जाते हैं। हमें यहाँ पर इन्हें दस मिनट तक कंटिन्यू चलाना है। चलाते हुए मखानों को हम फ्राई कर लेंगे।
मखानों को चलाते हुए दस मिनट हो गए हैं। हल्का हल्का सा धुआँ निकलने लगा है। यहाँ पर मखाने हमारे रोस्ट हो गए। तो तैयार है हमारी फलाहारी थाली। बीस मिनट में बनकर हमारी थाली तैयार हो गई है। जब भी चटपट भूख हो, उपवास में ही थाली बनाकर एंजॉय कीजिए।